Hello everyone, welcome to my channel and welcome to another video. I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो मैं आज आपके साथ कोई कुकिंग की रेसिपी नहीं लेके आई हूँ। मैं आपके साथ chopping board को कैसे मतलब क्लीन करना है उसकी रेसिपी शेयर कर रही हूँ। अक्सर क्या होता है कि हम कभी chopping board नहीं यूज़ करना है, कहीं बाहर चले गए, उसको कितना भी वॉश करके रख के जाते हैं तो इस तरीके के ब्लैक कलर के काले रंग के धब्बे आ जाते हैं उस पर और फिर उसको निकालना बहुत मुश्किल होता है। तो अब आप क्या करेंगे, जो खाने का सोडा होता है उसको आप इस पर अच्छे से स्प्रिंकल कर देंगे, हर तरफ डाल देंगे इसके ऊपर। और फिर उसके बाद में एक नींबू लेंगे, हाफ़ नींबू, और उससे रब करना है हमें। इसको खूब अच्छे से रब करना है, तकरीबन पाँच मिनट के लिए करेंगे तो अच्छा रहेगा, दो से तीन मिनट और ज़्यादा कर लें तो इसको रब करके अच्छे से और फिर उसको छोड़ देंगे दस से पंद्रह मिनट के लिए ऐसे ही। और, और फिर उसके बाद में इसे हम जो भी इसके ऊपर सोडा और नींबू बचा है वो उसको क्लीन कर लेंगे। हम चाहें तो पानी की हेल्प से कर लें या फिर आप किसी टॉवल या फिर पेपर टॉवल की हेल्प से कर लें और सब इस तरह निकाल दें उसका जो भी हमारा बचा हुआ उसके ऊपर है। फिर उसके बाद में क्या करेंगे कि जो हमारा डिश वॉशर होता है उसको लेंगे और उसको स्क्रबर में लेके इस पर थोड़ा सा हम रब करेंगे जहाँ हमारे दाग अभी भी हमें लग रहा है कि रह गए, तो उसको रब करके अच्छे से क्लीन करके और फिर वाटर की हेल्प से हम उसे वॉश कर लेंगे। वॉश करने के बाद में इसका सारा पानी जो भी बचेगा उसके ऊपर उसे हम सोक कर लेंगे किसी टॉवल से या पेपर टॉवल से आप उसे बिल्कुल ड्राई कर लेंगे। हम इसको जितना भी पानी होगा उसको सब हम अच्छे से सुखा देंगे। जैसे ही इसका पानी हमारा सूख जाएगा, एकदम ये ड्राई हो जाएगी, तो उसके बाद में हम इस पर ऑयल का स्प्रे करेंगे या फिर ऑयल कोटिंग करेंगे। हम कोई भी तेल ले सकते हैं, कोशिश यही करेंगे जो स्ट्रॉन्ग फ्लेवर का तेल ना लें। फिर अगेन आपको उसको अच्छे से वॉश करना पड़ेगा। तो लाइक कोकोनट ऑयल ले सकते हैं आप, या फिर ऑलिव ऑयल है, या फिर आप सरसों का तेल भी ले सकते हैं। तो उसकी ये है कि आप अगर उसके बाद में जो भी कुकिंग कर रहे हैं उसके लिए यूज़ कर रहे हैं तो उसको आप आ, उसी ऑयल में अगर बनाएंगे तो फिर अलग सी महक नहीं लगेगी। तो ये सब इसको अच्छे से कोटिंग करने के बाद में इसे आपको धूप में रख देना है दस से पंद्रह मिनट के लिए सनलाइट में। अगर सनलाइट नहीं आ रही है तो जो थोड़ी भी जैसी भी सनलाइट है, या फिर आप ऐसे ही रखा छोड़ दें अपने घर में और फिर उसके बाद में इसे यूज़ करें। Thanks for watching my video and have a very good time ahead.